Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र BA 3rd year में है उनके लिए हम Geography का थर्ड पेपर लेके आए हैं और इसका नाम होगा सुदूर पूर्व एशिया, जिसे हम सुदूर पूर्व एशिया को पूर्व एशिया भी कह सकते हैं। इसको हम पूर्व एशिया के नाम से भी जानते हैं या फिर सुदूर पूर्व एशिया भी बोलते हैं। Geography के थर्ड पेपर मोस्ट इंपोर्टेंट है। आपके 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करने वाले हैं जिसका सब्जेक्ट ये है, और आप अपने बुक नोट्स गेस पेपर को आप ओपन करेंगे और जो जो क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ इन क्वेश्चनों को पढ़ेंगे। इसके अलावा कुछ और नहीं पढ़ना है। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको यहाँ से 85% प्लस देखने को मिलेगा, कुछ भी बाहर नहीं जाएगा। एग्जाम से दो दिन पहले मैं आपको important question दूंगा, 10 क्वेश्चन जो आपके पेपर में आते होंगे सारी यूनिवर्सिटी के लिए अलग अलग से बना दूंगा। आप हमारे यूट्यूब चैनल Paper Hacker को अभी सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को प्रेस करके रख दीजिए ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो और आपका पेपर सबसे पहले आपको मिल जाए। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना है। देखो यहाँ बात करने वाले पहले क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। यहाँ बोला गया है भौगोलिक स्थिति एवं उसका विस्तार बताओ, तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। लॉन्ग में क्वेश्चन बोला जाता है कि भौगोलिक स्थिति एवं विस्तार के बारे में। दूसरा क्वेश्चन है सुदूर पूर्व के ऐतिहासिक एवं राजनीतिक स्वरूप की समीक्षा करो। सुदूर, देखो सुदूर पूर्व का मतलब होता है एशिया, मतलब कि पूर्वी एशिया। सुदूर पूर्व का मतलब होता है पूर्वी, पूर्वी जो पूर्व पहले का इतिहास था उसके राजनीतिक स्वरूप क्या थे उनके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सुदूर पूर्व, मतलब सुदूर पूर्व का होता है पूर्वी के आर्थिक विकास के बारे में। पूर्वी आर्थिक विकास क्या था, पहले का आर्थिक विकास क्या था, और पूर्वी एशिया जो था या कह सकते हैं सुदूर पूर्व एशिया की जो सांस्कृतिक एवं भू दृश्य वाली कह सकते हैं दृश्यवाली पर अपने विचारों को प्रस्तुत करना है। मतलब सांस्कृतिक और जो भू दृश्य वाली है उनके अपने विचार, आपके विचार क्या है उस पर आपको एक्सप्लेन करना है। सुदूर पूर्व एशिया के भौगोलिक स्वरूप, ठीक है, या फिर धरातल की प्रमुख विशेषताओं के बारे में बताना है। और साथ ही साथ आपसे पूर्व एशिया के बारे में पूछेगा, अब कह सकते हैं अबवाही प्रणाली के बारे में, प्राकृतिक वनस्पतियों के बारे में और जलवायु के प्रदेशों के बारे में आपसे पूछता है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है पूर्वी एशिया की खनिज संपदा पर एक विस्तृत निबंध लिखना है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे, जनसंख्या वितरण क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इस क्वेश्चन को याद करेंगे। दूसरा होता है सुदूर पूर्व एशिया की जो कृषि का विस्तार वर्ण करना है, ये मोस्ट important question है। पूर्वी एशिया में जो औद्योगिक जो विकास है उस पर प्रकाश डालना है, तो पूर्वी एशिया में औद्योगिक विकास के बारे में प्रकाश मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में है सुदूर पूर्व के जो सामाजिक महत्व एवं जो सामाजिक कह सकते हैं राजनीतिक एवं आर्थिक समस्याओं पर प्रकाश डालना है कि जो सुदूर पूर्व मतलब एशिया पूर्व जो सामाजिक महत्व थे, राजनीतिक जो और आर्थिक समस्याएं थी वो क्या क्या थी, उनके बारे में आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जापान एक विकसित राष्ट्र है, आपको बताना है जापान एक विकसित राष्ट्र है, ठीक है, विकसित राज है, राष्ट्र है, आप उसके बारे में याद करना है, आपको सिद्ध करना है। और चीन के ऊर्जा जो संसाधन है उन पर संक्षिप्त जिक्र बनाना है, मतलब चीन के जो ऊर्जा संसाधन कौन कौन से हैं उनके बारे में आपको याद करना है।
उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, चीन की प्रमुख जो फसलें हैं उनके उत्पादन और उनके वितरण पर प्रकाश डालना है। मतलब चीन के प्रमुख फसल कौन कौन सी हैं, उनका वितरण क्या है, वो याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन के औद्योगिक जो प्रदेश के बारे में, उनके औद्योगिक प्रदेश क्या है चीन के, ठीक है, और साथ ही साथ कौन कौन से उद्योग के प्रदेश है उनके बारे में, चीन की आर्थिक प्रदेशों के बारे में बता देना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे, चीन की जनसंख्या और विकास पर प्रकाश डालिए। जनसंख्या है, जनसंख्या विकास किस प्रकार से हो रहा है चीन के अंदर, उस पर आपको प्रकाश डालना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। चीन की सूत वस्त्र जो होता है, चीन के अंदर सूती वस्त्र है, उसका उद्योग के बारे में याद कर लेना है। और चीन की जो कह सकते हैं अपर कह सकते हैं जो आपका चीन की जो अववाह प्रणाली है वो कैसी है, ठीक है, अववाह प्रणाली के बारे में याद करना है। और जापान की भौगोलिक प्रदेशों में जो विभाजित करते हुए उनकी विशेषता का संक्षिप्त प्रकाश डालना है, ठीक है। तो भौगोलिक प्रदेशों में जापान को विभाजित करना है और उनकी विशेषता क्या क्या है वो याद करना है। जापान में जल कह सकते हैं जो जल विद्युत होता है उसका विकास कैसे हुआ है जापान में। उसके बाद में है जापान का जो रेशम उद्योग क्या है उसके बारे में याद कर लेना है। जापान की कृषि पर निबंध आपको याद कर लेना है, ठीक है, जापान की कृषि पर निबंध लिखना है। और पूर्वी एशिया की अववाह प्रणाली की समस्या क्या है, तो पूर्वी एशिया की अववाह प्रणाली की कौन कौन सी समस्या है वो आपको याद कर लेना है। पूर्वी एशिया के जो मत्स्य व्यवस्था है, मत्स्य मतलब कि मछली का पालन है वो कैसी होती है पूर्वी एशिया में, वो आपको याद कर लेना है। उसके बाद में लोहे एवं इस्पात उद्योग का वर्णन कर देना है। और कह सकते हैं जो रेशम उद्योग है वो और सड़क परिवहन के बारे में पूर्व एशिया में कैसी थी वो आपको याद कर लेना है। सुदूर पूर्व एशिया के प्राकृतिक संसाधन, ठीक है, संसाधन कम है, उनके बारे में आपको याद कर लेना है। उसके बाद में आता है चीन के व्यक्तित्व पर प्रकाश डालना है, चीन के व्यक्तित्व पर प्रकाश डालना है और चीन के वर्तमान, ठीक है, अभ्युदय की समीक्षा करनी है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है जापान के व्यक्तित्व पर प्रकाश डालना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। जापान में व्यक्तित्व का प्रकाश क्या है और जापान की वन संपदा का उल्लेख कर देना है। ये क्वेश्चन थे 2022 में आने वाले क्वेश्चन, इसके अलावा कुछ और नहीं करना है, और कुछ नहीं करना है। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। इनके अलावा कुछ और नहीं याद करना है, ठीक है ना बेटा, समझ लेना और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कर देना है। कोई भी दिक्कत आ रही है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मैं आपसे वादा करता हूं कि आप ये याद करके 2022 में 85% प्लस लेके आएंगे और आपको कोई फेल करने वाला पैदा नहीं है आपकी यूनिवर्सिटी में, यूपी, बिहार, एमपी और उत्तराखंड के लिए। मोस्ट important question, इसके अलावा कुछ और मत पढ़ना। Thank you, good bye, tata, love you.